हेलो एवरिवन, वेलकम बेक टू माई चैनल, तोजी आज के वीडियो में हम सीखेंगे बॉडी से नाप लेना और उसको हम किस तरह से निकालते हैं, उसके बाद मैं आप लोग को कर्णिंग करना सिखाऊंगी, तोजी उम्मीद करती हूँ कि आप लोग के लिए हेलफुल वीडियो को लाइक जरू करिएगा, तो चलिए फिर हम शिरू करते हैं, तो जी सबसे पहले जो है हम नाप लेना सीखेंगे, तो सबसे पहले हमने जिसका भी नाप लेना है, उसको भीकुल स्क्रेट खड़ा कर देना है, और कंधी से इंची टेप रखते वे हमने इस तरह से इसे नीचे तक लाना है, यह देखिए इस तरह से, और इनके जो सूट की लंबाई है, वो है यहाँ पर 39 इंच, बट इन्हे थोड़ा लॉंग चाहिए, तो मैं यहाँ पर सूट की लंबाई 42 रख रहे हूं, आप अपने अकॉर्डिंग ज्यादा या कम रख सकते हैं, अग हमने शोल्डर का नाप लेना है, तो शोल्डर का नाप हमने कहां से लेना है, जो हमारी स्लीव की सिलाई होती है, वहां से हमने अपना इंची टेप रखना है, और दूसरी स्लीव की सिलाई तक हमने इस तरह से ऐसे इंची टेप को ले जाना है, तो जो हमारा शोल्डर है, व आपने एक FINGER को जो है इसके अंदर रखना है यह देखे इस तरह से, एक FINGER को आपने इसके अंदर रखना है और बिल्कुल अच्छे से आपने इसका नाप लेना है dispos 36 इंच तो जो इनकी चेस्ट है चाती है वो है 36 इंच ये देखिए इस तरह से आपने नाप लेना है आपने अपनी एक फिंगर को अंदर ही रखना है और फिर बिल्कुल टाइट से नाप लेना है तो जी ये हो गया हमारा 36 इंच इसमें हम बात में जो एड करेंगे वो में नापेंगे तो जो हमारी वेसलाइन है वो आ रही है हमारी 31 इंच और अब हम जो है हिप नापेंगे तो हिप हमारी जो कमर से नीचे उबरा वाला हिस्सा होता है हिप वो होती है तो वहाँ पर हमने इंच रेप को ऐसे रखना है राउंड में पूरा और एक फिंगर अंदर दालके हम इस तरह से ऐसे नाप लेंगे बिल्कुर टाइट से तो यह आ रही है हमारी 39 इंच तो जो हमारी हिप है वो है 39 इंच यहां पर देख सकते हैं आप लोग और अब जो है हम सूट का बॉटम नापेंगे तो देखिए इस तरह से हमने अपना इंची टेप रखना है और जितना भी इनका बॉटम है तो जो इनका बॉटम है वो आ रहा है 21 इंच 21 इंच 21 इंच तो इने 21 ही रखना है तो मैं 21 ही रख रही हूँ आप अपने गॉटिंग कम यह जादा कर सकते हैं तो जो हमारा बॉटम है वो है 21 इंच अब हम स्लीप का नाप लेंगे तो देखि वैसे तो इनकी 16 इंच आ रही है बट मैं यहाँ पर जो है 19 इंच जो है length रख रही हूँ आप अपने हिसाब से कमियाज जादा कर सकते हैं और अब हम इसका bottom नापेंगे तो जी जो हमारे bottom की गोलाई है वो विल्कुल fix यहाँ पर 9 इंच आ रही है बट थोड़ा ढीला आप अपने according कमियाज जादा कर सकते हैं तो जी हमने सारे measurement ले लिए हैं तो जी यह है हमारे suit का measurement में साथ के साथ इसको लिखती गई थी और आप लोग भी जब भी नाप लिया करें तो साथ के साथ लिखते जाया कीजिए बाद में बहुत जादा confusion हो जाती है तो देखिए जो हमारी length थी वो थी 42 inch shoulder था हमारा 14 inch और breast थी हमारी 36.5 inch और waist थी हमारी 31 inch और hip थी हमारी 39 inch bottom 21 inch तो आपको पताईए कि हमने जैसे जैसे लिया था हमने वैसे वैसे लिख दिया है अब आपने क्या करना है जब भी हम body से नाप लेते हैं और बिल्कुल fix करके सिर्फ एक जो finger ह होती है उसके इंची टेप के अंदर डाल कर लेते हैं तो हमने क्या करना होता है जो भी हमारा नाप आता है उसमें हमने 1.5 inch प्लस कर देना होता है शोल्डर को और बॉटम को छोड़ कर शोल्डर और बॉटम को छोड़ कर हमने और लेंथ लेंथ शोल्डर और बॉटम को छोड़ कर हमारा जो ब्रेस्ट बेस्ट और हिप यह जो तीनों नाप होते हैं इनमें हम 1.5 जो है एड़ कर देते हैं ठीक है जी इन सब में हमने 1.5-1 इंच जो है एड कर दे रहा है जब भी भी आप बॉड़ी से न आप लेते हैं तो आपने ये 1.5 इंच एड करना ही है लूजिंग के लिए अगर आप ये एड नहीं करेंगे तो आपका सूट बहुत ही जादा जो है टाइट बनेगा कई बार क होगा कि आपको चड़ेगा भी नहीं वह तो लाजमी है कि आपने 1.5-1 इंच उसमें प्लस करना ही करना है तो जी देखिए 36.5 में हम 1.5 इंच प्लस कर देंगे तो आएगा हमारा 38 इंच ठीक है जो और 31 में हम करेंगे 1.5 इंच तो आएगा हमारा 32.5 इंच और ये आएगा हमारा 14.5 इंच ठीक है जी अब क्या करना होता है जो हमारी length होती है उसको हम उतना ही लेते हैं जितनी हमारी length होती है और जो हमारा shoulder और हमारा bottom होता है उसका हम हमेशा half करते हैं इसको हम divide करते हैं 2 से हमेशा हम जो है अपने shoulder को और bottom को 2 से divide करते हैं, तो 2 को 14 से divide करेंगे, तो आएगा हमारा यहां पर 7 इंच, ठीक है जी, और bottom को करेंगे, तो आएगा हमारा यहां पर 10.5 इंच, तो जब हम nape, मतलब जब हम suit cut करेंगे, जब हमने nape लगाने होंगे, तो हम इस हिसाब से nape लगाएंगे, यानि कि, जो हम shoulder fiber www.spirable.com वाममेंशन को चार से 6 करते है। यह जो 3 नाप होते हैं इनको चार से 6 करते हैं जो फ़िए बोल ओटम होता है उसको हम हमेशा 2 से 7 करते हैं तो हम 38 को 4 से 6 करेंगे तो कितना आएगा यह देखे, मैं आपको करके Ass retro देती हूं तो अब देखिए यह आ रहा है हमारा 38 जो हमारी ब्रेस्ट है वो है 38 तो 38 को हमने चार से डिवाइड करना है तो 49 जा 36 8-62 पॉइंट लगा देंगे 045 जा 20 तो जो हमारी ब्रेस्ट है वो आई है यहाँ पर 9.5 इंच इसी तरह से हम इनका भी निकाल लेंगे और एक तरीका और है इसको निकालने का अगर आप लोग को इस तरह से भी नहीं आता है तो मैं आपको बताती हूं कि आपने किस तरह से न हमने सीधा अपना इंची टेप ले लेना है जैसे कि मैं यह वाला आपको नाप निकाल कर दिखाती हूं यह आ रहा है हमारा 32.5 ठीक है तो हमने क्या करना है अपना इंची टेप लेना है इस तरह से और जहां पर 32.5 आएगा हमारा यह देखे यह 32 और यह 5 तो यह 32.5 को हमने इस तरह से इंची टेप यह हमने डबल फोर्ट कर दिया ठीक है जी हमने इसको ऐसे डबल कर देना है और इस तरह से डबल और फिर जो भी हमारा ऐसे करके आएगा उसको हमने इस तरह से ऐसे तो यह देखे तो यह हमारा फोर्थ हो जाएगा फोर्थ हो जाएगा तो यह हमार पर 8.1 इंच लेना है ठीके जी अब इसी तरह से जो है मैं आपको इसको करके दिखाती हूं 40.5 का तो आपने इंची रेप को पहले ऐसे डबल करना है यह सबसे इजी तरीका होता है और सबसे बहतर कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगी आपको कुछ भी नहीं होगा अगर आप इस तरह से करेंगे तो देखिए 40.5 पर सबसे पहले मैंने ऐसे इसको डबल किया यह देखिए इस तरह से हमने इसको डबल किया अब इसको हम ऐसे तो देखिए अपने आप से जो है यह फोर्स फोल्ड हो सूट कट करेंगे तो हमने अपनी लेंद को 42 इंच लेना है शोल्डर को 7 इंच और जो हमारी चेस्ट होगी ब्रेस्ट उसको लेंगे हम 9.5 इंच और जो हमारी कमर होगी उसको लेंगे हम 8.1 इंच और जो कूल हा यानि कि हिप जो हमारी कमर से नीचे उबहा हुआ हिस्सा हो आप आती है बारी हमारी sleeves की sleeves की लंबाई हमने ली है 19 इंच और bottom है हमारा 10 इंच तो हम इसको भी 2 से divide करते हैं तो आजेगी हमारी 5 इंच तो जी ये था तरीका हमारा majorment निकालने का उम्मीद करती हूँ कि आप लोगो समझ आया होगा अब इससे next वीडियो में इंचाला जो है मैं आपको कपड़े पर cutting करना बताऊंगी इसी नाप से तो चलिए फिर मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफिज